नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशि फल की। यानी कि मित्रों, दिनांक 17 जुलाई 2022 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। सर्वप्रथम मित्रों बात करें पंचांग की, तो 17 जुलाई को मित्रों रविवार का वार है, साथ में श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है और शतभिषा नक्षत्र है। और मित्रों सूर्य जो है वह कर्क राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह कुंभ राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वही वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों, इन उपायों को आजमा कर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों, वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जो बदला जा सके उसे बदलो, जो बदला ना जा सके उसे स्वीकार करो, और जो स्वीकार ना जा सके उससे दूर हो जाओ, लेकिन स्वयं को हमेशा खुश रखो। मित्रों, आपको जिंदगी में किसी से भी कुछ भी लेना देना नहीं है, आपको केवल स्वयं को खुश रखना है, क्योंकि एक खुशी व्यक्ति ही, एक खुशहाल व्यक्ति ही जीवन का सबसे सफल व्यक्ति कहलाता है। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा और गुरुजी के इस ज्ञान को आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों, इस समय की शुरुआत बड़ी ही थोड़ी सी चुनौतीपूर्ण रहेगी। आपको बता दें कि प्रयासों के बाद भी कुछ कामों में ना उम्मीद महसूस कर सकते हैं। जी हाँ, आपने बहुत प्रयास किए हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि समय और भाग्य हमारा साथ नहीं देते हैं। ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। भावनात्मक रूप से आपके लिए थोड़ा सा यह समय तकलीफदायक साबित हो सकता है, लेकिन आप तकलीफ़ों से घबराएं नहीं, क्योंकि कोई भी तकलीफ़ इतनी बड़ी नहीं है जितना आप उसे समझ रहे हैं। आपकी अपेक्षा और घटने वाली घटनाओं में जो दरार महसूस हो रही है, उसके कारण प्रयास बीच में ही रोके जा सकते हैं। इसलिए मित्रों, घटने वाली घटनाओं से दूर रहें और जो अपेक्षाएं हैं उन अपेक्षाओं को अपने मन से निकाल दें। अवसर आपको प्राप्त होंगे, लेकिन जिम्मेदारियां और काम से होने वाले फायदे का विचार करके ही आगे बढ़ना है। जो जिम्मेदारियां आपको मिली है, जो काम आपके चल रहे हैं, उन पर ध्यान दें। किसी व्यक्ति को आपके लिए आकर्षण महसूस हो रहा है, यह व्यक्ति अगले कुछ दिनों में अपनी भावनाओं को आपके सामने रखने की कोशिश करेगा और आप ही के द्वारा पूरा समर्पण इस सामने वाले व्यक्ति को मिलेगा। मित्रों, दांतों से संबंधित समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर की सलाह आपको लेना बहुत ज़रूरी है। जिस विचार के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं उस विचार से होने वाले नुकसान का अंदाजा आएगा। और मित्रों, एक अच्छी बात यह भी है कि आप विचार करके आगे बढ़ रहे हैं। योजना में किए गए बदलाव के कारण परिस्थिति के साथ बातों को समझ पाना मुश्किल हो सकता है। मित्रों, परिस्थितियां और बातें दो अलग चीज़ें हैं, इन दोनों को समझना बहुत ज़रूरी है। किसी व्यक्ति के साथ वाद विवाद हो सकते हैं और इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि पार्टनर के द्वारा किए गए काम की वजह से रिलेशनशिप टूट सकता है। और इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि यूरिन इन्फेक्शन की तकलीफ बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो सेहत के प्रति आपको जरा सी भी सावधानी आपका नुकसान होने से बचा सकती है, इसलिए सावधानी बरतना अति आवश्यक है। अपने विचारों में स्पष्टता होने से जो काम आपके लिए सही है उसके लिए आप योजना बना पाएंगे। मित्रों, सबसे पहले तो इस बात का ध्यान रखिए कि आप किस क्षेत्र में क्या कार्य करना चाह रहे हैं। आपके विचारों में जब तक स्पष्टता नहीं रहेगी आप आगे भी नहीं बढ़ पाएंगे।
आत्मविश्वास बनाए रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आत्मविश्वास के दम पर ही व्यक्ति आगे बढ़ता है। किन बातों की वजह से आप पीछे छूट रहे हैं और खुद की प्रगति रोक रहे हैं, इसका अवलोकन करें। भावनात्मक बातों में संतुलन बनाए रखें। और मित्रों, आपको कुछ बातें ऐसी भी बाद में समझ आएगी जो आपके लिए नुकसानदायक थी, लेकिन आप इनका समय रहते अनुसरण नहीं कर रहे हैं। काम से संबंधित महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त हो रहा है, इस अवसर का पूरा फायदा उठाने की कोशिश करें। और रिलेशनशिप में दुविधा हो सकती है, इस कारण आपका अकेलापन बढ़ेगा। सपनों को साकार करने के लिए पूरी ऊर्जा के साथ काम करना होगा, पूरी मेहनत के साथ कार्य करना होगा, पूरी योजना के साथ कार्य करना होगा, तभी आप सफल हो पाएंगे और अपने सपनों को हकीकत में कर पाएंगे। आपकी एकाग्रता बढ़ सकती है, इसलिए अपने लक्ष्य पर फोकस बनाए रखें। आपकी एकाग्रता जब बढ़ेगी, आपको अपने जीवन का केवल एक ही स्पष्ट लक्ष्य नजर आएगा और दूसरों के गलत विचारों का असर अपने स्वभाव पर बिल्कुल ना होने दें। सामने वाला व्यक्ति आपके प्रति क्या सोच रखता है, आपका उसके प्रति मन में क्या विचार है, इस बात को ज़्यादा तुलना दें। आपके प्रयत्न की वजह से प्राप्त हुई प्रगति के कारण आपको आनंद मिलेगा और अपने काम में पारंगत होने के लिए आपके द्वारा प्रयत्न किए जाएंगे। अपने व्यक्तित्व को सुधारने के लिए किए गए प्रयत्न की वजह से कई व्यक्ति आपकी ओर आकर्षित हो सकते हैं। मित्रों, आपने एक चीज़ तो अपने जीवन में अच्छी की है कि आपने अपने व्यक्तित्व को सुधारा है। आप में बहुत ज़्यादा अहंकार और चिड़चिड़ापन बढ़ गया था, आपने उस पर ध्यान देकर उसमें सुधार किया है। और अब आपको बता दें मित्रों कि अपने जो व्यक्तित्व में सुधार किया है उसे बरकरार रखें। कमर में जकड़न आपको महसूस हो सकती है और कोई खबर मिलने से नाराज़गी हो सकती है, लेकिन परिस्थिति नकारात्मक नहीं है। हाँ, हो सकता है कि वह खबर थोड़ा सा दुख दे, तकलीफ दे, दर्द दे, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप केवल नकारात्मक ही सोचें और परिस्थितियों को भी नकारात्मक बना लें। काम का बोझ हालांकि बढ़ सकता है, खुद को दबाव में महसूस करेंगे, लेकिन आपको अनुभव भी मिलेंगे जो कि भविष्य में सुव्यवस्था बनाने में मदद करेंगे। भविष्य में आगे बढ़ने में आपके लिए बहुत बढ़िया विकल्प बनाएंगे। रियल एस्टेट से जुड़े लोगों को काम से संबंधित बातों में दिक्कत हो सकती है, जिसे दूर करने में वक्त लगेगा और रिलेशनशिप से संबंधित जिम्मेदारी केवल आप ही के द्वारा निभाई जा रही है, जो विवाद का कारण बनेगी। मित्रों, रिश्ता कोई भी हो, एक तरफा रिश्ता कभी सफल नहीं हो पाता है और ना ही पूर्ण होता है। यदि रिश्ता दोनों ओर से बराबरी से निभाया जाए तो जीवन में वही रिश्ता बहुत सफल होता है। इसलिए रिश्तों की भी कुछ मर्यादाएं होती है, रिश्तों के भी कुछ नियम होते हैं। यदि सामने वाला व्यक्ति आपसे बात ही नहीं करना चाह रहा है तो आपको भी ध्यान रखना है कि सामने वाले व्यक्ति के सामने ज़्यादा गिड़गिड़ाना नहीं है। यदि रिश्ता दोनों ओर से चल रहा है, बरोबर चल रहा है, तो आप अपने जीवन में उस रिश्ते को अहमियत दें। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा। वह पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से आप सभी मित्रों अभी जुड़ जाइएगा।